जैसे कि आज हम आपको बताने वाले हैं Emergency Injection के बारे में, जो हॉस्पिटल और क्लिनिक में सबसे ज़्यादा उपयोग किया जाता है। ये इंजेक्शन ज़्यादातर डॉक्टर उपयोग करते हैं। जैसे कि कौन सी दिक्कत, कौन सी परेशानी में कौन सा इंजेक्शन लगाया जाता है, कौन सा इंजेक्शन नहीं लगाना चाहिए किस परेशानी में, इस इंजेक्शन का डोज क्या होता है, कौन सा इंजेक्शन कितनी बार लगा सकते हैं, हाँ, कौन सा इंजेक्शन किस रोग में, किस समस्या में डॉक्टर के द्वारा लगाया जाता है, इसकी पूरी जानकारी आज हम आपको इस वीडियो में हिंदी में देने वाले हैं। जैसा कि हम सबसे पहले इंजेक्शन की बात करते हैं, जो हमारा सबसे पहला इंजेक्शन है वो है ट्रेनेक्सा। Trenaxa injection में क्या कंपोजिशन पाया जाता है, जैसे कि चलिए जान लेते हैं। इसमें पाया जाता है ट्रेनेक्सामिक एसिड, इस इंजेक्शन का सॉल्ट होता है। अब चलिए जान लेते हैं इस इंजेक्शन का उपयोग कहाँ, किस प्रकार की परेशानी में डॉक्टर के द्वारा यह इंजेक्शन लगाया जाता है। यह इंजेक्शन का काम होता है, इसका इस्तेमाल रक्त के बहाव को रोकने के लिए किया जाता है। इस इंजेक्शन का काम होता है, अगर आपके शरीर से किसी भी कारण से ब्लड निकल रहा है तो उस ब्लड को ये निकलने नहीं देता है। एक प्रकार से हम कह कह सकते हैं कि अगर शरीर से ब्लड निकल रहा है तो उस ब्लड को ये रोक देता है, जिससे ब्लड आना बंद हो जाता है। इंजेक्शन हमेशा आईवी दिया जाता है, यानी इंट्रावेनस रूट से इस इंजेक्शन को मरीज को लगाया जाता है। अगला इंजेक्शन की बात करते हैं, जो हमारा अगला इंजेक्शन है वो है इंसुलेट। इंसुलेट इंजेक्शन में क्या कंपोजिशन पाया जाता है, चलिए जान लेते हैं। इसमें पाया जाता है इथमसिलेट। इथमसिलेट इस इंजेक्शन का कंपोजिशन होता है। अब चलिए जान लेते हैं यह इंजेक्शन किस प्रकार की समस्या में डॉक्टर के द्वारा लगाया जाता है। जैसे रक्त के बहाव को ये रोकने का काम करता है। जैसे अगर आपके शरीर से किसी भी कारण से ब्लड निकल रहा है तो यह इंजेक्शन उस ब्लड को रोकने रोक देता है, जिससे ब्लड जो होता है वो बंद हो जाता है। और जैसे कि इस इंजेक्शन का इस्तेमाल, इसका इस्तेमाल मासिक धर्म के समय होने वाले रक्त बहाव को रोकने के लिए डॉक्टर के द्वारा इस इंजेक्शन को लगाया जाता है। जैसे कि हमारा अगला इंजेक्शन है जो पेंटाप। पेंटाप इंजेक्शन में क्या कंटेंट कंटेंट्स पाया जाता है, जो इसमें पाया जाता है पेंटाप्राजोल चालीस एम जी पाया जाता है। इस इंजेक्शन का काम क्या होता है, यूज़ कहाँ पर करते हैं डॉक्टर? जैसे कि इस इसका इस्तेमाल पेट में बनने वाले गैस को ठीक करने के लिए डॉक्टर के द्वारा यह इंजेक्शन लगाया जाए। जैसे कि अगर किसी को बहुत ज़्यादा गैस बन रहा है तब डॉक्टर के द्वारा यह इंजेक्शन लगाया जाता है। उसे एसिडिटी की प्रॉब्लम है, उसे सीने के नीचे बीच में गैस के कारण दर्द होने लगता है, तो इन सारी समस्याओं में डॉक्टर के द्वारा यह यह इंजेक्शन मरीज को लगाया जाता है। इंजेक्शन काफ़ी अच्छा होता है। जब किसी को बहुत ज़्यादा गैस की समस्या रहती है, गैस की समस्या के कारण उसके पेट में काफ़ी ज़्यादा दर्द हो जाता है, तब डॉक्टर के द्वारा गैस की प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए यह इंजेक्शन लगाया जाता है। यह इंजेक्शन डॉक्टर के द्वारा आईवी यानी इंट्रावेनस रूट से दिया जाता है। जैसे कि हम अगले इंजेक्शन की बात करते हैं, जो हमारा अगला इंजेक्शन है वो इंजेक्शन है एसीलाक इंजेक्शन। जान लेते हैं एसीलाक इंजेक्शन में क्या कंटेंट्स पाया जाता है, क्या कंटेंट्स पाया जाता है जो इसमें पाया जाता है रेनिटिडिन। रेनिटिडिन इसमें सॉल्ट होता है। अब चलिए जान लेते हैं इस इंजेक्शन का उपयोग कहाँ पर करते हैं डॉक्टर, किस परेशानी, किस समस्या में। जैसे कि इसका इस्तेमाल पेट में बनने वाले एसिड की मात्रा को कम करने के लिए यह इंजेक्शन डॉक्टर के द्वारा लगाया जाता है। जैसे अगर किसी को एसिडिटी की प्रॉब्लम रहती है, गैस की प्रॉब्लम रहती है, तब डॉक्टर के द्वारा यह इंजेक्शन मरीज़ को लगाया जाता है। अब जान लेते हैं यह इंजेक्शन लगाया कैसे जाता है। यह इंजेक्शन कुछ डॉक्टर आईवी स्टेट यानी इंट्रावेनस से डायरेक्ट देते हैं और ज़्यादातर जो इस, इस इंजेक्शन को लगाया जाता है ड्रिप में डाल करके आईवी रूट से यह इंजेक्शन दिया जाता है। यह इंजेक्शन डायरेक्ट आईवी रूट से नहीं दिया जा सकता, नहीं तो मरीज को प्रॉब्लम होने लगता है। इसीलिए इस इंजेक्शन का उपयोग ड्रिप में डाल करके आईवी रूट से फिर दिया जाता है। जैसे कि अगला हमारा इंजेक्शन है Avil. Avil injection anti allergic होता है। जैसे कि अब जान लेते हैं इसमें क्या कंटेंट्स पाया जाता है, यानी क्या कंपोजिशन पाया जाता है। जो इसमें पाया जाता है फेनिरामीन माइलेट, इसका कंपोजिशन होता है। अब चलिए जान लेते हैं यह इंजेक्शन इस्तेमाल कहाँ पर किया जाता है, किस प्रकार की समस्या में। तो इसका इस्तेमाल शरीर में कहीं भी होने वाले एलर्जी को ठीक करने के लिए डॉक्टर के द्वारा यह इंजेक्शन लगाया जाता है। यानी जैसे कि अगर आपके बॉडी में किसी भी प्रकार का एलर्जी हो रहा है, शरीर में कहीं पर किसी भी प्रकार का एलर्जी हो रहा है, तब इस इंजेक्शन का उपयोग डॉक्टर के द्वारा एलर्जी की कंडीशन में किया जाता है। यह इंजेक्शन आईएम और आईवी दोनों रूट से दिया जाता है। जैसे कि अगर आपको आईवी रूट से देना है तो ये इंजेक्शन हमेशा स्लो दिया जाता है। जैसे कि हमारा अगला इंजेक्शन है डेक्सोना। डेक्सोना इंजेक्शन इस मेडिसिन का काफ़ी फेमस ब्रांड नेम है। अब इसमें क्या कंटेंट्स पाया जाता है चलिए जान लेते हैं। इसमें डेक्सामेथासोन सोडियम फास्फेट पाया जाता है। अब चलिए जान लेते हैं डेक्सोना इंजेक्शन का उपयोग कहां-कहां पर डॉक्टर के द्वारा किस किस समस्या में किया जाता है। जैसे कि इसका इस्तेमाल कई प्रकार से करते हैं। एलर्जी की कंडीशन में जब किसी को एलर्जी हो जाता है, किसी भी प्रकार का एलर्जी बॉडी में हो जाता है, तब डॉक्टर के द्वारा यह इंजेक्शन मरीज को लगाया जाता है। और जैसे कि सांस लेने में समस्या होने लगती है, ब्रीदिंग प्रॉब्लम, जैसे अगर किसी को सांस लेने में प्रॉब्लम होने लगती है तभी डॉक्टर के द्वारा यह इंजेक्शन लगाया जाता है। और इस इंजेक्शन का उपयोग अर्थराइटिस की कंडीशन में डॉक्टर करते हैं और भी कई सारी जगहों पर इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है। यह इंजेक्शन आईएम और आईवी दोनों रूट से दिया जाता है मरीज को। जैसे कि अगला इंजेक्शन है हमारा beta SP. Beta SP injection में क्या कंटेंट्स पाया जाता है, जो इसमें पाया जाता है बीटा मेथासोन सोडियम फास्फेट पाया जाता है। अब चलिए जान लेते हैं इस इंजेक्शन का उपयोग डॉक्टर के द्वारा कहाँ पर किस प्रकार किस बीमारी की समस्या में डॉक्टर के द्वारा यह इंजेक्शन लगाया जाता है। तो इस इंजेक्शन का इस्तेमाल कई प्रकार से करते हैं, जैसे कि एलर्जी की कंडीशन में अगर किसी को किसी प्रकार से एलर्जी हो जाता है तब भी डॉक्टर के द्वारा एलर्जी होने पर यह इंजेक्शन लगाया जाता है। और जैसे सूजन, स्वेलिंग, अगर किसी के बॉडी में किसी प्रकार का स्वेलिंग हो जाता है तो उस सूजन को कम करने के लिए डॉक्टर के द्वारा यह इंजेक्शन लगाया जाता है। और अगर किसी को जैसे सांस लेने में समस्या की प्रॉब्लम होने लगती है तो उस समस्या में डॉक्टर के द्वारा ब्रीदिंग प्रॉब्लम में, जैसे अगर उस व्यक्ति को सांस नहीं ले पा रहा है तो उस समस्या में डॉक्टर के द्वारा यह इंजेक्शन लगाया जाता है। और इस इंजेक्शन का उपयोग अर्थराइटिस की कंडीशन में भी डॉक्टर लोग इस इंजेक्शन का उपयोग करते हैं। अर्थराइटिस की कंडीशन में इस इंजेक्शन का उपयोग मरीज को लगाते हैं। जैसे कि अब हमारा इंजेक्शन आ गया एंटीबायोटिक इंजेक्शन। एंटीबायोटिक इंजेक्शन में जो हमारा पहला इंजेक्शन है वो है मोनोसेफ एसपी।
ये मोनोसेफ एसपी एक ग्राम का इंजेक्शन होता है। अब चलिए जान लेते हैं इसमें कंटेंट्स क्या पाया जाता है। इसमें पाया पाया जाता है सिफ्ट्रेक्सोन सोडियम इंजेक्शन और इसमें सल्बेक्टम भी पाया जाता है। चलिए अब हम इस इंजेक्शन के उपयोग जान लेते हैं। यह इंजेक्शन कहाँ पर किया जाता है, किस प्रकार की समस्या में। जैसे कि इस इंजेक्शन का उपयोग कई प्रकार की बीमारियों में डॉक्टर करते हैं, जैसे कि टाइफाइड फीवर, जैसे कि अगर किसी को टाइफाइड बुखार की समस्या रहती है तब भी डॉक्टर के द्वारा यह इंजेक्शन लगाया जाता है। और जैसे कि ये मेनिनजाइटिस की समस्या में इसी इंजेक्शन का उपयोग डॉक्टर करते हैं। और जैसे कि लंग्स इन्फेक्शन, यानी अगर किसी के फेफड़ों में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो जाता है तब भी डॉक्टर के द्वारा यह इंजेक्शन लगाया जाता है। और इस इंजेक्शन का उपयोग यूरिन इन्फेक्शन की समस्या में डॉक्टर के द्वारा किया जाता है। और भी बहुत सारी परेशानियाँ, बहुत सारी दिक्कत में डॉक्टर के द्वारा यह इंजेक्शन मरीज को लगाया जाता है। लेकिन ज़्यादातर इस इंजेक्शन का उपयोग टाइफाइड फीवर की समस्या में किया जाता है। लंग्स इन्फेक्शन यानी फेफड़ों में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो जाता है तभी डॉक्टर के द्वारा इन सारी समस्याओं में यह इंजेक्शन का उपयोग किया करते हैं। जैसे कि अगला जो हमारा एंटीबायोटिक इंजेक्शन है वो है जेंटामाइसिन इंजेक्शन। जेंटामाइसिन इंजेक्शन हम जान लेते हैं कि इसमें कंटेंट्स क्या पाया जाता है। जिसमें कंटेंट्स पाया जाता है वो पाया जाता है जेंटामाइसिन सल्फेट। अब जान लेते हैं इस इंजेक्शन का उपयोग कहाँ पर, किस प्रकार की समस्या में, किस प्रकार की रोग की समस्या में डॉक्टर के द्वारा यह इंजेक्शन मरीज को लगाया जाता है। इस का इस्तेमाल कई प्रकार से डॉक्टर करते हैं, जैसे कि हड्डियों में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो जाता है तब डॉक्टर के द्वारा यह इंजेक्शन लगाया जाता है, यानी बोन के बोन इन्फेक्शन में। और जैसे कि हार्ट इन्फेक्शन, हार्ट से संबंधित अगर किसी को, हर हृदय से संबंधित अगर किसी को संक्रमण रहता है तो उसमें भी डॉक्टर के द्वारा यह इंजेक्शन लगाया जाता है। और जैसे कि निमोनिया, निमोनिया की कंडीशन में डॉक्टर के द्वारा यह इंजेक्शन मरीज को लगाते हैं। अगर किसी को निमोनिया रहता है तो उस सिचुएशन में भी डॉक्टर के द्वारा इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है। और जैसे कि जेनाइटल इन्फेक्शन, जननांगों से जुड़ी अगर कोई समस्या रहती है तब भी डॉक्टर के द्वारा यह इंजेक्शन लगाया जाता है। और इस इंजेक्शन का उपयोग ज़्यादातर फोड़ा फुंसी जब हो जाता है स्किन पर, तब इस समस्या में डॉक्टर इस इंजेक्शन का उपयोग करते हैं। तो यानी बहुत सारी समस्याओं में इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है। जैसे कि यह इंजेक्शन I am और आई बी दोनों रूट से दिया जाता है। जैसे कि हम अगले इंजेक्शन की बात करते हैं, अगला इंजेक्शन है हमारा अमीकासिन। अमीकासिन इंजेक्शन, जैसे कि ये इंजेक्शन 500 सौ का है। अब बात कर लेते हैं इस इंजेक्शन का उपयोग कहाँ किया जाता है। अमीकासिन इंजेक्शन का उपयोग डॉक्टर किस प्रकार के रोग में या किस प्रकार की समस्या में मरीज को लगाते हैं। जैसे कि इसका इस्तेमाल कई प्रकार की बीमारियों में किया जाता है, जैसे कि बोन इन्फेक्शन, हड्डियों में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो जाता है तब डॉक्टर के द्वारा यह इंजेक्शन लगाया जाता है। और जैसे कि इस इंजेक्शन का उपयोग पेट के अंदर संक्रमण हो जाता है, जैसे कि इंट्रा एब्डोमिनल इन्फेक्शन की समस्या में इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है। जैसे कि अगर किसी के पेट के अंदर संक्रमण हो जाता है तो उस समस्या में डॉक्टर के द्वारा यह इंजेक्शन लगाया जाता है और इस इंजेक्शन का उपयोग डॉक्टर निमोनिया की समस्या में करते हैं। जैसे कि अगर किसी को निमोनिया हो जाता है, तब डॉक्टर के द्वारा निमोनिया की कंडीशन में यह अमिकासिन इंजेक्शन लगाया जाता है। और जैसे कि जेनाइटल इन्फेक्शन की समस्या में डॉक्टर के द्वारा यह इंजेक्शन लगाया जाता है। तो एक प्रकार से हम कह सकते हैं बहुत सारी समस्याओं में इस इंजेक्शन का उपयोग किया किया जाता है क्योंकि यह एक एंटीबायोटिक इंजेक्शन होता है। जैसे कि हम अगले एंटीबायोटिक इंजेक्शन की बात करते हैं, जो हमारा अगला एंटीबायोटिक इंजेक्शन है, वो हमारा है टैक्सिम। टैक्सिम इंजेक्शन ये एक ग्राम का इंजेक्शन है। जैसे कि अब हम इसकी कंटेंट्स की बात करते हैं तो इसमें पाया जाता है सिफोटॉक्सिम पाया जाता है। अब चलिए जान लेते हैं इस इंजेक्शन का उपयोग कहाँ पर डॉक्टर के द्वारा किया जाता है, मरीज को कौन सी दिक्कत, कौन सी परेशानी रहती है, तब इस इंजेक्शन का उपयोग करते हैं। जैसे कि इस इंजेक्शन का उपयोग कई प्रकार की बीमारियों में किया जाता है, क्योंकि यह एक एंटीबायोटिक इंजेक्शन होता है। जैसे कि त्वचा में पानी भर जाना, जैसे कि अगर त्वचा में पानी भर जाता है तब भी डॉक्टर के द्वारा यह इंजेक्शन लगाया जाता है। हृदय की दीवार में संक्रमण हो जाना, जैसे कि हृदय से रिलेटेड अगर कोई परेशानी रहती है, हार्ट से रिलेटेड कोई समस्या रहती है, तब भी डॉक्टर के द्वारा यह इंजेक्शन लगाया जाता है। और जैसे कि इस इंजेक्शन का उपयोग लंग्स इन्फेक्शन में, यानी अगर किसी के फेफड़ों में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो जाता है तब भी डॉक्टर के द्वारा यह इंजेक्शन लगाया जाता है। और इस इंजेक्शन का उपयोग टाइफाइड फीवर की समस्या में भी कुछ डॉक्टर इस इंजेक्शन का उपयोग करते हैं, क्योंकि यह एक एंटीबायोटिक है और इस इंजेक्शन का उपयोग टाइफाइड फीवर की समस्या में किया जाता है। स्किन इन्फेक्शन की समस्या में इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है और भी बहुत सारी दिक्कत, बहुत सारी परेशानियों में इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है। यह इंजेक्शन I M I am और आई बी दो, दोनों रूट से दिया जा सकता है, लेकिन ज़्यादातर इस इंजेक्शन का उपयोग डॉक्टर आई बी रूट से ही करते हैं, इंट्रावेनस रूट से दिया जाता है, क्योंकि यह अच्छा काम करता है और जल्दी रिस्पॉन्स करता है। जैसे कि हम अगले एंटीबायोटिक इंजेक्शन की बात करते हैं, जो हमारा अगला एंटीबायोटिक इंजेक्शन है वो है पिप्जो इंजेक्शन। ये साढ़े चार ग्राम का इंजेक्शन होता है। यह इंजेक्शन में क्या कंटेंट्स पाया जाता है, क्या साल्ट पाया जाता है, चलिए जान लेते हैं। जो इसमें पाया जाता है पेनिसिलिन एंड टोजाबे टोजोबैक्टम पाया जाता है। इसमें दो कॉम्बिनेशन होता है इस इंजेक्शन में। अब चलिए जान लेते हैं यह इंजेक्शन कहाँ पर किस प्रकार की समस्या में डॉक्टर के द्वारा किया जाता है, क्योंकि इसका इस्तेमाल बहुत सारी परेशानियों में यानी बहुत सारे रोग की समस्या में डॉक्टर के द्वारा यह इंजेक्शन लगाया जाता है। यह इंजेक्शन त्वचा में पानी भर जाना, जैसे अगर किसी के त्वचा में पानी भर जाता है, वहाँ पर फफोले पड़ जाते हैं और वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा दर्द रहता है, स्वेलिंग सा आ जाता है, तो उस सूजन और इन सारी समस्याओं में इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है। और इस इंजेक्शन का उपयोग यूटीआई यानी यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन की समस्या में किया जाता है इस इंजेक्शन का उपयोग। और जैसे कि इस इंजेक्शन का उपयोग लंग्स इन्फेक्शन यानी अगर किसी के फेफड़ों में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो जाता है तब डॉक्टर के द्वारा यह इंजेक्शन लगाया जाता है। और यह इंजेक्शन टाइफाइड फीवर की समस्या में भी किया जाता है। जैसे कि अगर किसी को पुराने से पुराना टाइफाइड टाइफाइड फीवर है, जैसे कि बुखार बार बार हो जाना, टाइफाइड बार बार किसी बंदे को यानी किसी मरीज को बार बार टाइफाइड हो जाता है, तब उस कंडीशन में डॉक्टर के द्वारा ये साढ़े चार ग्राम का इंजेक्शन मरीज को लगाया जाता है। और इस इंजेक्शन का उपयोग जॉन्डिस पीलिया की समस्या में किया जाता है। अगर किसी को जॉन्डिस यानी पीलिया हो जाता है उसके आँखों में पीला पीला सा हो जाता है, पूरे बॉडी में हाथ पैर से लेकर सब में पीला पीला सा हो जाता है, पेशाब करता तब भी पीला होता है। तो इन सारी समस्याओं में, जॉन्डिस की समस्याओं में इस इंजेक्शन का उपयोग करते हैं। यानी बहुत सारी समस्याओं में इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है, क्योंकि यह एक काफ़ी अच्छा इंजेक्शन होता है। यह इंजेक्शन सीवियर कंडीशन में डॉक्टर के द्वारा मरीज को लगाया जाता है। जैसे आप पहले कोई दवाई खा चुके हैं या फिर पहले कोई इंजेक्शन लगवा चुके हैं और वो इंजेक्शन काम नहीं करता है, तब डॉक्टर के द्वारा पिप्जो साढ़े चार ग्राम का इंजेक्शन लगाया जाता है। पिप्जो इस मेडिसिन का काफ़ी फेमस ब्रांड नेम है और जो इसमें कंटेंट्स पाया जाता है वो पाया जाता है पेनिसिलिन टोजोबैक्टम। इसमें डबल कम्बिनेशन पाया जाता है पिप्जो इंजेक्शन में। ये इंजेक्शन आईवी रूट से दिया जाता है, ड्रिप में डाल करके, नहीं तो कुछ डॉक्टर इसे डायरेक्ट आईवी स्टेट देते हैं, लेकिन ज़्यादातर इस इंजेक्शन का उपयोग ड्रिप में डाल करके दिया जाता है मरीज को। जैसे कि हम अगले इंजेक्शन की बात करते हैं, जो हमारा अगला इंजेक्शन है वो है क्लेमाम इंजेक्शन। क्लेमाम इंजेक्शन में क्या कंटेंट्स, क्या साल्ट पाया जाता है, जो इसमें पाया जाता है एमोक्सिसिलिन एंड पोटेशियम क्लैवुलैनेट इस इंजेक्शन में पाया जाता है, इसका साल्ट होता है। अब चलिए जान लेते हैं कि इस इंजेक्शन का उपयोग कहाँ, किस प्रकार के रोग में या किस प्रकार की समस्या रहती है मरीज को, तब डॉक्टर के द्वारा यह इंजेक्शन लगाया जाता है। जैसे कि इस इंजेक्शन का उपयोग कई सारी बीमारियों, कई सारी परेशानियों में डॉक्टर इस इंजेक्शन का उपयोग करते हैं। जैसे कि अगर किसी के कान में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो जाता है तब डॉक्टर के द्वारा यह इंजेक्शन लगाया जाता है। और जैसे कि इस इंजेक्शन का उपयोग माउथ इन्फेक्शन, जैसे कि अगर किसी के मुंह में किसी प्रकार का संक्रमण हो जाता है या फिर इन्फेक्शन हो जाता है तब भी डॉक्टर के द्वारा यह इंजेक्शन लगाया जाता है। और इस इंजेक्शन का उपयोग फेफड़ों में संक्रमण, यानी अगर किसी के फेफड़ों में किसी प्रकार का संक्रमण हो जाता है तब भी डॉक्टर के द्वारा यह इंजेक्शन लगाया जाता है। जैसे कि लंग्स इन्फेक्शन, जैसे कि और इस इंजेक्शन का उपयोग टाइफाइड फीवर की समस्या में डॉक्टर के द्वारा यह इंजेक्शन लगाया जाता है। जैसे कि अगर किसी को टाइफाइड फीवर है, यानी टाइफाइड बुखार है और वो बुखार टाइफाइड बार बार पलट जा रहा है, एक हफ्ते दो हफ्ते बाद फिर उस बंदे को टाइफाइड दोबारा हो जा रहा है, तब डॉक्टर के द्वारा यह इंजेक्शन लगाया जाता है। और भी बहुत सारी दिक्कत, बहुत सारी परेशानियों में डॉक्टर के द्वारा यह इंजेक्शन लगाया जाता है। यह इंजेक्शन काफ़ी अच्छा होता है। यह आपको मेडिकल स्टोर पर क्लेमाम नाम से मिलेगा। ये क्लेमाम इस मेडिसिन का काफ़ी फेमस ब्रांड नेम है। ये इंजेक्शन आईवी रूट से दिया जाता है। चलिए हम अगले इंजेक्शन के बारे में बताते हैं। जो हमारा अगला एंटीबायोटिक इंजेक्शन होता है वो होता है मेट्रोजिल इंजेक्शन। मेट्रोजिल इस इंजेक्शन का काफ़ी फेमस ब्रांड नेम है। यह इंजेक्शन में क्या कंटेंट्स पाया जाता है, जो इसमें कंटेंट्स पाया जाता है वो पाया जाता है मेट्रोनिडाजोल, इसका साल्ट होता है। अब चलिए जान लेते हैं इस इंजेक्शन का उपयोग कहाँ पर किया जाता है। जैसे कि इसका इस्तेमाल कई सारी बीमारियों, कई सारी समस्याओं में डॉक्टर अपने एक्सपीरियंस के अनुसार इस इंजेक्शन का उपयोग करते हैं। जैसे कि दस्त लगने पर, लूज मोशन की समस्या, यानी अगर किसी को दस्त आता है तब उस समस्या में डॉक्टर के द्वारा यह इंजेक्शन लगाया जाता है लूज मोशन की समस्या में। और जैसे कि स्टमक इन्फेक्शन, जैसे कि पेट में संक्रमण हो जाने पर, किसी प्रकार का संक्रमण हो जाता है पेट में, तब डॉक्टर के द्वारा यह इंजेक्शन लगाया जाता है। और इस इंजेक्शन का उपयोग फ़ूड पॉइजनिंग की समस्या में डॉक्टर के द्वारा यह इंजेक्शन लगाया जाता है। यह इंजेक्शन काफ़ी अच्छा होता है। जो इस इंजेक्शन का ब्रांड नेम होता है वो होता है हमारा मेट्रोजिल। मेट्रोजिल इस इंजेक्शन का काफ़ी फेमस ब्रांड नेम है और जो इसमें कंटेंट्स पाया जाता है वो मेट्रोनिडाजोल इसका सॉल्ट पाया जाता है। जैसे कि हमारा अगला इंजेक्शन है इमसेट इंजेक्शन। इमसेट इंजेक्शन एक प्रकार से एंटी एमेटिक इंजेक्शन होता है। जैसे कि इस इंजेक्शन में क्या कंटेंट्स पाया जाता है, इमसेट इंजेक्शन में क्या सॉल्ट पाया जाता है, जो इसमें पाया जाता है ओंडिस्ट्रॉन। ओंडिस्ट्रॉन इंजेक्शन जैसे कि कहाँ कहाँ पर उपयोग किया जाता है। जैसे कि अगर किसी को पलटी हो, हो रहा है, वोमिटिंग हो रहा है, यानी उस वोमिटिंग को ये रोक देता है। वो किसी भी प्रकार से उल्टी हो रहा है तो उस उल्टी को रोकने के लिए डॉक्टर के द्वारा वोमिटिंग को रोकने के लिए ओंडिस्ट्रॉन इंजेक्शन लगाया जाता है। यह इंजेक्शन इमसेट के नाम से किसी भी मेडिकल स्टोर पर आपको मिल जाएगा। इमसेट इस मेडिसिन का काफ़ी फेमस ब्रांड नेम होता है। यह इंजेक्शन काफ़ी अच्छा होता है। अगर किसी को उल्टी बहुत ज़्यादा आ रहा है तो उस उल्टी को रोकने के लिए डॉक्टर के द्वारा इमसेट इंजेक्शन लगाया जाता है। इमसेट इंजेक्शन में ओंडिस्ट्रॉन सॉल्ट पाया जाता है। इस इंजेक्शन का काम होता है सिर्फ उल्टी को रोकना। जैसे कि हम अगले इंजेक्शन की बात करते हैं, अगला इंजेक्शन है हमारा डायनापार। डायनापार इंजेक्शन में क्या कंटेंट्स पाया जाता है, जो इसमें पाया जाता है सॉल्ट पाया जाता है, वो हमारा होता है डाइक्लोफेनिक। अब जान लेते हैं इस इंजेक्शन का उपयोग कहां पर किया जाता है डॉक्टर के द्वारा। जैसे कि इस इंजेक्शन का उपयोग स्टमक पेन, यानी अगर किसी के पेट में किसी प्रकार का दर्द हो रहा है तब डॉक्टर के द्वारा यह इंजेक्शन लगाया जाता है। और इस इंजेक्शन का उपयोग जैसे कि अगर शरीर में किसी भी प्रकार का दर्द हो रहा है, चाहे वो किसी भी गिरे परे का चोट हो, लाठी डंडे का चोट हो, या फिर वैसे हम कह सकते हैं किसी बॉडी में दर्द हो रहा है, तब डॉक्टर के द्वारा यह इंजेक्शन लगाया जाता है। यह इंजेक्शन का काम होता है दर्द को कम करना। जैसे कि इस इंजेक्शन का जो फेमस ब्रांड नेम होता है वो होता है डायनापार इंजेक्शन। डायनापार के नाम से ये आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाएगा। और जो इसमें साल्ट पाया जाता है वो पाया जाता है हमारा डाइक्लोफेनिक। इस इंजेक्शन का उपयोग आईएम और आईबी रूट से दे सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर डॉक्टर इस इंजेक्शन का उपयोग आईएम रूट से ही करते हैं। इंट्रामस्कुलर पर ज़्यादातर यह इंजेक्शन लगाते हैं। जैसे कि अगला हमारा इंजेक्शन है डिगॉक्सिन। डिगॉक्सिन इंजेक्शन में क्या सॉल्ट पाया जाता है, जिसमें सॉल्ट पाया जाता है वो पाया जाता है डिगॉक्सिन। डिगॉक्सिन इंजेक्शन के हम यूज़ के बारे में जान लेते हैं। इस इंजेक्शन का यूज़ कहाँ कहाँ पर डॉक्टर करते हैं। जैसे कि इस इंजेक्शन का उपयोग हार्ट फेलियर यानी हार्ट अटैक की की कंडीशन में करते हैं। जैसे कि अगर किसी को हार्ट अटैक की वाला प्रॉब्लम कंडीशन रहता है तब भी इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है। हार्ट फेलियर की कंडीशन में किया जाता है। और जैसे कि एबनॉर्मल हार्ट बीट की कंडीशन में डॉक्टर के द्वारा यह इंजेक्शन लगाया जाता है। यह इंजेक्शन I am और आई बी दोनों रूट से दिया जाता है, लेकिन अगर मरीज को आईबी स्टेट दिया जाता है तो यह इंजेक्शन स्लोली स्लोली लगाया जाता है। जैसे कि हम अगले इंजेक्शन की बात करते हैं, जो हमारा अगला इंजेक्शन है वो है लेसिक्स। लेसिक्स इंजेक्शन इस इंजेक्शन का काफ़ी फेमस ब्रांड नेम है। आपको ये मेडिकल स्टोर पर लेसिक्स नाम से मिल जाएगा। और जैसे कि हम बात करते हैं इसमें कंटेंट्स क्या क्या पाया जाता है, सॉल्ट क्या पाया जाता है, जिसमें पाया जाता है फ्यूरेसामाइड, इसका सॉल्ट होता है। अब चलिए जान लेते हैं इसका उपयोग कहाँ पर किया जाता है। इस इंजेक्शन का उपयोग हाई ब्लड प्रेशर की कंडीशन में डॉक्टर के द्वारा किया जाता है और भी कई सारी दिक्कत, कई सारी परेशानियों में डॉक्टर के द्वारा यह इंजेक्शन लगाया जाता है। जैसे कि हम अगले इंजेक्शन की बात करते हैं, जो हमारा अगला इंजेक्शन है वो है एट्रोपिन इंजेक्शन। एट्रोपिन इंजेक्शन में कंटेंट्स भी एट्रोपिन सल्फेट पाया जाता है। अब चलिए जान लेते हैं इस इंजेक्शन का उपयोग कहाँ किया जाता है। जैसे कि हृदय गति को नियंत्रित रखने में यह इंजेक्शन काफ़ी अच्छा होता है, या हार्ट रेट हार्ट रेट की समस्या में डॉक्टर के द्वारा इंजेक्शन का उपयोग करते हैं। हार्ट से अगर उसे कोई दिक्कत, कोई परेशानी है, तब डॉक्टर के द्वारा एट्रोपिन इंजेक्शन का उपयोग करते हैं, जिसमें कंटेंट्स पाया जाता है एट्रोपिन सल्फेट, इसमें साल्ट पाया जाता है, या हार्ट को मेंटेन बना के रखता है यह इंजेक्शन। जैसे कि अगला इंजेक्शन है हमारा नोराड। नोराड इंजेक्शन इस मेडिसिन का काफ़ी फेमस ब्रांड नेम है। नोराड इंजेक्शन हर एक मेडिकल स्टोर पर डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। नोराड इंजेक्शन इस मेडिसिन का काफ़ी फेमस ब्रांड नेम है और जो इसमें साल्ट पाया जाता है वो पाया जाता है स्टीरिल नोराडिलिन, यह कंपोजिशन होता है। चलिए जान लेते हैं इस इंजेक्शन का उपयोग कहाँ, किस प्रकार की समस्या में डॉक्टर के द्वारा किया जाता है। जैसे कि इस इंजेक्शन का उपयोग रक्त दाब को बढ़ाने में, जैसे अगर किसी का जो ब्लड प्रेशर है वो लो हो जाता है तो उस ब्लड प्रेशर को बढ़ाने में, यानी उस ब्लड प्रेशर को बढ़ाने के लिए डॉक्टर के द्वारा यह इंजेक्शन लगाया जाता है। किसी का ब्लड प्रेशर लो रहता है, बहुत ज़्यादा लो लो रहता है, तब उस ब्लड प्रेशर को नॉर्मल रेंज तक लाने के लिए डॉक्टर के द्वारा यह इंजेक्शन लगाया जाता है। इंजेक्शन आईवी रूट से दिया जाता है। जैसे कि यह इंजेक्शन डॉक्टर अगर मरीज की स्थिति ज़्यादा ख़राब रहती है, एक प्रकार से सीवियर कंडीशन रहती है, उसका ब्लड प्रेशर ज़्यादा लो रहता है, तब डॉक्टर के द्वारा यह इंजेक्शन आईवी स्टेट दिया जाता है। नहीं तो वहीं पर ड्रिप में डाल करके यह इंजेक्शन लगाया जाता है मरीज को। सीवियर कंडीशन में आईवी स्टेट दिया जाता है और नहीं तो ड्रिप में डाल करके यह इंजेक्शन मरीज को लगाया जाता है। ड्रिप में डाल करके ज़्यादातर इस इंजेक्शन का उपयोग डॉक्टर करते हैं, लेकिन अगर मरीज की वहीं कंडीशन ज़्यादा सीवियर रहती है तब इसे आईवी स्टेट डायरेक्ट दिया जाता है, जिससे जो उसका ब्लड प्रेशर लो रहता है वो बढ़ जाता है। जैसे कि अगला इंजेक्शन है हमारा एप्टोइन। एप्टोइन इंजेक्शन में क्या कंटेंट्स पाया जाता है, जो इसमें पाया जाता है फेनिटोइन सोडियम। फेनिटोइन सोडियम इसमें साल्ट पाया जाता है। एप्टोइन इस मेडिसिन का या इस इंजेक्शन का काफ़ी फेमस ब्रांड नेम है। अभी इस इंजेक्शन का उपयोग कहाँ पर करते हैं, चलिए जान लेते हैं। जैसे कि इस इंजेक्शन का उपयोग एपिलेप्सी की कंडीशन में डॉक्टर के द्वारा किया जाता है। जैसे अगर किसी के मिर्गी के मिर्गी के दौरे आने लगते हैं, मिर्गी की वो पेशेंट रहता है, अगर उसे मिर्गी बार बार जैसे रिपीट होने लगता है या मिर्गी की कंडीशन में डॉक्टर के द्वारा यह इंजेक्शन लगाया जाता है। जैसे कि हमारा अगला इंजेक्शन है डेरीफाइलिन। डेरीफाइलिन इंजेक्शन हम जान लेते हैं इसमें कंटेंट्स क्या क्या पाया जाता है। इसमें पाया जाता है इटोफाइलिन और थियोफाइलिन। यह इंजेक्शन इसमें दो कंपोजिशन पाया जाता है। अब चलिए जान लेते हैं इस इंजेक्शन का उपयोग कहाँ पर किया जाता है। जैसे कि इस इंजेक्शन का उपयोग अस्थमा अटैक की कंडीशन पे किया जाता है। जैसे अगर किसी का सांस फूल रहा है, उसे सांस फूलने की बीमारी रहती है, तब डॉक्टर के द्वारा डेरीफाइलिन का इंजेक्शन लगाया जाता है। जैसे कि अब हम बात करते हैं, ये इंजेक्शन आईवी रूट से दिया जाता है, स्लोली स्लोली करके यह इंजेक्शन लगाया जाता है। लेकिन इस इंजेक्शन के साथ में लगाने से पहले डॉक्टर इस डेरीफाइलिन और इसके साथ में बिटनिसाल इंजेक्शन भी लगाते हैं। यह इंजेक्शन आईवी रूट से दिया जाता है। जैसे कि यह वीडियो सिर्फ नॉलेज पर्पस के लिए बनाया गया है। कोई दिक्कत कोई परेशानी है तो आप अपने नज़दीकी डॉक्टर या फार्मासिस्ट से संपर्क करके दवा लें। कोई भी दवा मर्जी से ना।